हाय एवरीवन, आज की पर्टिकुलर वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि यूजीएस स्कॉलरशिप स्कीम के बारे में। मैंने ऑलरेडी इसके बारे में आपको बता दिया कि ये स्कीम क्या है, इसे क्या क्या इसमें आपको चाहिए, क्या एलिजिबिलिटी है। इसमें हम लोग बात करेंगे कि इसका स्टेप बाय स्टेप आप कैसे इसे फिलअप कर सकते हैं। मैं हूं Jyoti from zero to placement. आज मैं आपको डिटेल बताऊंगी क्या फॉर्म को आप लोग कैसे फिलअप करते हैं। चलिए अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहले जैसे ही आपको मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, वहां पे आप national scholarship portal जैसे ही आप ओपन करेंगे तो आपको ये खुल जाएगा। यहाँ से आपको नीचे में कॉर्नर में आपको दिखेगा कि एप्लीकेंट कॉर्नर, यहाँ पे आप न्यू रजिस्ट्रेशन हो या फ्रेशर एप्लीकेशन में आप क्लिक कीजिएगा। अगर आपको रिन्यूअल करना है तो आप रिन्यूअल एप्लीकेशन में क्लिक कीजिए या फ्रेशर एप्लीकेशन में जैसे ही आप क्लिक करते हैं तो आपको ये वाला फॉर्म का पैटर्न यहाँ पे खुल जाएगा। तो आपको यहाँ पे जो न्यू स्टूडेंट है, देखिए मैंने यहाँ लिख दिया कि सेलेक्ट the link, जो न्यू स्टूडेंट के लिंक है रजिस्टर्ड ईयर, आपको इसमें क्लिक करना है। अगर आपको रिन्यूअल कराना है तो आपको यहाँ पे application I D, password, captcha दे के लॉगिन कर सकते हैं। जैसे ही क्लिक कीजिएगा तो आपको ये फोलियो आपको खुलेगा। इसमें आपको तीनों टिक क्लिक करना है और कंटिन्यू में आपको क्लिक करना है। उसके बाद आपका देखिए फ्रेशर रजिस्ट्रेशन एकेडमिक दो हज़ार बाईस तेईस को कैसे आपको फिलअप करना है। पहले अगर आप जो भी स्टेट से है उसे आप डालिए। यहाँ स्कॉलरशिप कैटेगरी जो है आपको पोस्ट मैट्रिक डालना है, because आप प्री मैट्रिक में नहीं हो, आप वन टू टेन में नहीं हो, अभी आपको पोस्ट मैट्रिक में डालना है। आपका नाम क्या है वो डालिएगा। यहाँ पे स्कॉलरशिप स्कीम डालिएगा क्योंकि आपको स्कॉलरशिप देना है। आपका डेट ऑफ बर्थ क्या है, जेंडर आपका क्या है, मेल फीमेल अदर कुछ भी डाल सकते हैं। Mobile number, email I D, bank I F S C code, bank confirm I F S C code डालिए, बैंक अकाउंट नंबर डालिएगा और उसको कंफर्म कीजिएगा। उसके बाद यहाँ पे आपको चूज करना आइडेंटिफिकेशन, आपको क्या आधार कार्ड डालना है या बैंक अकाउंट के हिसाब से आपको डालना है। वो आप यहाँ पे आधार कार्ड है तो आधार कार्ड डालकर आपको यहाँ पे इनरोलमेंट आधार क्लिक करके कैप्चर डाल के रजिस्टर्ड here में क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इसको क्लिक कीजिएगा आपका फॉर्म देखिए यहाँ पे जनरेट हो जाएगा। आप जो भी सिटी से या जो भी स्टेट से आप कियोगे वहाँ पे देखिए उसका स्टार्टिंग वाला आपको, जैसे ये त्रिपुरा से तो टी आर दे दिया गया है, आप जहाँ से वेस्ट बंगाल से होंगे तो डब्ल्यू भी दिया रहेगा। ऐसे कि आपका एप्लीकेशन जैसे ही आएगा आप कंटिन्यू में क्लिक कीजिएगा तो आपको ऐसा फोलियो आपका खुल जाएगा। आपका यहाँ पे जो आईडी होगा, एप्लीकेशन आईडी और पासवर्ड यहाँ पे ऑलरेडी रहेगा और यहाँ पे कैप्चर डाल के फिर आप लॉगिन में जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका यहाँ पे एक ओ टी पी आपके फ़ोन में ऑलरेडी सेंड कर दिया जाएगा, जो आपका रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस नंबर से जो ओ टी पी आएगा वो यहाँ पे आपको डाल के कंफर्म करेगा। इफ़ अगर आपको नहीं मिला है तो आप रिसेंट ओ टी पी कीजिए। अगर आपका जैसे बाय चांस आपको रिसेंट ओ टी पी भी नहीं मिल रहा है, अगर आपका नंबर आपने गलत डाल दिया तो आप यहाँ पे चेंज मोबाइल नंबर में क्लिक करके भी आप इसे फिर से ठीक कर सकते हैं। उसके बाद जैसे ही होगा कंफर्म ओ टी पी करने के बाद आपका फिर ये पैनल खुलेगा। यहाँ पे आपका जो पासवर्ड आप नया जो अपने रखना है, क्योंकि वो तो वेबसाइट से पासवर्ड आपको दिया गया था, उसे नहीं आपको कुछ करना है। आपको यहाँ पे खुद का न्यू एक पासवर्ड डालना है, उसको कंफर्म करना है और सबमिट करना है। जैसे ही वो आप कंप्लीट कीजिएगा आपका एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ खुल जाएगा। यहाँ पे welcome आपका नाम लिखा रहेगा, ये एप्लीकेशन I D आपका रहेगा और इसमें इनकम्प्लीट देखिए दिखा रहा है। अभी आपको अप्लाई में क्लिक करना है और जो सारे डिटेल आपको एक एक करके इसमें फिलअप करना है। पहला आपको रजिस्ट्रेशन डिटेल डालना है कि आप कहाँ से हो, आपका नाम क्या है, डेट ऑफ बर्थ क्या है, स्कॉलरशिप कैटेगरी क्या है, आप सिंगल चाइल्ड हो या नहीं, मैंने पहले भी आपको बताया, रिलीजन क्या है आपका, community, father name, mother name, सब कुछ आपको यहाँ डालना है। उसके बाद आपको एकेडमिक डिटेल डालना है पूरा कि आप कहाँ से हो, कौन यूनिवर्सिटी है, कितने परसेंटेज है, कौन से डिग्री कर रहे हो, कब से स्टार्ट किए हो, कब आपका कंप्लीट हो गया, क्लास टेन का क्या डिटेल है, क्लास ट्वेल्व का, कॉम्पिटिटिव एग्जाम आपने कभी दिए हैं कि नहीं, कहाँ से हो, सारे डिटेल आपको यहाँ डालना है। उसके बाद आपको एक बेसिक डिटेल डालना है, लाइक आप ऑर्फनेज में रहते हो या सिर्फ आपका गार्जियन है, आप डिसेबिलिटी हो या नहीं हो, कितने परसेंटेज है, या अगर मैरिटल स्टेटस आपका क्या है, आप सिंगल हो, मैरिड हो, आपको उस हिसाब से आपको यहाँ डिटेल डालना है। नेक्स्ट में आपको यहाँ पे कॉन्टैक्ट डिटेल डालना है कि आप कौन से स्टेट से है, डिस्ट्रिक्ट, ब्लॉक, हाउस का मतलब एड्रेस आपको कंफर्म ही डालना है। और जो स्कीम है वो स्कीम को आप सेलेक्ट कीजिएगा, U G U G C scholarship scheme को आप जैसे सेलेक्ट करते हैं उसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन देगा कि आप डॉक्यूमेंट यहाँ पे अपलोड करिए। मैंने पहले वीडियो में भी आपको डॉक्यूमेंट सारा बता दिया था, photo, signature, domiciles, income certificate, ये सारे चीज़ आपको यहाँ पे डालने से ही देखिए यहाँ पे फाइनल सबमिट का ऑप्शन आ गया है। जैसे ही आप फाइनल सबमिट कंप्लीट कीजिएगा आपका एप्लीकेशन यहाँ पे पूरा कंप्लीट हो गया है। उसके बाद आप प्रिंट your application में क्लिक करके आपका जो एप्लीकेशन आपने पूरा फिलअप किया है उसको आप डाउनलोड कर लीजिएगा। डाउनलोड करने के बाद अगर बाय चांस आप पासवर्ड चेंज करना चाहते हैं तो पासवर्ड चेंज कर सकते हैं, अगर नहीं करना है तो आप लॉग आउट करके आपका कंप्लीट हो गया फॉर्म। एक्चुअली ये फॉर्म हमने पूरा फिलअप नहीं किया इसलिए आपको इनकम्प्लीट यहाँ दिख रहा है, बट अगर आप पूरा फॉर्म फिलअप कर लेंगे उसके बाद अपना स्टेटस आप चेक कर सकते हैं कि आपका फॉर्म फिलअप हो गया, कंप्लीट हो गया, रजिस्टर्ड हो गया है। उसके बाद आप प्रिंट करके लॉग आउट कर दीजिएगा, आपका फॉर्म ऐसे ही फिलअप होगा। वो जो आपको फॉर्म जैसे फिलअप करना है उसको लिंक हम हम लोग डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड कर दिए रहेंगे। अगर आपको और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप हमारे चैनल में विजिट कर सकते हैं, zero to placement one step more closer. यहाँ पे आपको scholarship, Udemy, internship, job alert, free courses सबके बारे में बताया जाता है।
अगर आपको जल्द से जल्द जुड़ना है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हो। वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज के लिए इतना ही। Thank you so much.